Hello friends, welcome to study tricks. दोस्तों, इस लेक्चर सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं UP Lekhpal के लिए ग्रामीण परिवेश एवं विकास के 1500 प्लस इंपॉर्टेंट Question की सीरीज़ को। आप लोगों को जैसा कि पता होगा, इस लेक्चर सीरीज़ के जरिए मार्केट में जितनी भी ग्रामीण परिवेश की किताबें हैं सबको हम solve कराने वाले हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे इसका सेट नंबर 22, जिसमें हम exampur की बुक को डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने पहले के पार्ट्स नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर देख सकते हैं। अगर आप इन Question का पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप मेरे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो हमारा पहला Question दिया गया है, मध्य मैदानी क्षेत्र में कितने सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है? दोस्तों, मध्य मैदानी क्षेत्र में कितनी सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है? चौरासी सेंटीमीटर प्रति वार्षिक। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। फैक्चुअल Question है, डायरेक्ट आपको इसका आंसर ध्यान रखना है। अगला Question देखते हैं, गेहूं में कितने प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है? दोस्तों, गेहूं में आठ से पंद्रह परसेंट प्रोटीन पाया जाता है, आपको ये भी ध्यान रखना है। और कार्बोहाइड्रेट की बात करते हैं तो कितना पाया जाता है? तो इसमें बासठ से सत्तर परसेंट कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, तो आप ये भी ध्यान रखेंगे। दोस्तों, गेहूं का आपको वैज्ञानिक नाम ध्यान रखना है, इसे लेकर एग्जाम में Question पूछ सकते हैं। तो इसका होता है टिट्रिकम एस्टिवम, टिट्रिकम एस्टिवम। तो इसका ये वैज्ञानिक नाम है, इसे लेकर एग्जाम में Question पूछ सकते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, गेहूं की पहली सिंचाई लगभग कितने दिन में करनी चाहिए? दोस्तों, गेहूं की पहली सिंचाई कितने दिन में करनी चाहिए आपको ध्यान रखना है। तो गेहूं क्या एक रबी की फसल है और इसे अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है और जो इसके कटने के टाइम होता है वो बहुत क्या होता है, मार्च अप्रैल में इसको काट लेते हैं और इसकी पहली से मार्च अप्रैल में से काटते हैं। और इसकी जो पहली सिंचाई होती है तो बीस से पच्चीस दिन बाद इसकी पहली सिंचाई होती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए दूसरी सिंचाई कब होती है, तो दूसरी सिंचाई पचास से पचपन दिन बाद। और अगर तीसरी सिंचाई की बात करें तो अस्सी से पिचासी दिन बाद। चौथी सिंचाई की बात करें तो सौ से एक सौ पाँच दिन बाद। तो आपसे इतना डीप में तो नहीं पूछेगा, पहली सिंचाई आपसे पूछ सकता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट है, बीस से पच्चीस दिन बाद। अगला Question देखते हैं, धान किस ऋतु की फसल है? इजी Question है, धान किस ऋतु की फसल है? खरीफ की फसल है। दोस्तों, खरीफ की फसल जून जुलाई में बोई जाती है और इसको अक्टूबर नवंबर में काट लिया जाता है। तो आप इसके बारे में ये ध्यान रखेंगे। और धान खरीफ की फसल है तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। तो इसका नाम आपको जो वैज्ञानिक नाम है वो ध्यान रखना है। इसका वैज्ञानिक नाम होता है ओराइका स्टाइवा, ओराइका स्टाइवा। तो इसे लेकर एग्जाम में Question पूछ सकते हैं, इसको आप ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, चावल के उत्पादन में सबसे पहले स्थान पर कौन सा देश है?
तो चावल के उत्पादन में कौन सा देश पहले स्थान पर है? आपको ध्यान रखना है चाइना। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगर भारत की बात करते हैं तो दूसरे स्थान पर भारत है अपना, आपको ये भी ध्यान रखना है। और अगर प्रदेश की बात करें तो भारत में पहले स्थान पर कौन सा राज्य आता है? तो पश्चिम बंगाल, आप ये भी ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question है, उत्तर प्रदेश का देश में चावल के उत्पादन में कौन सा स्थान है? तो उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? जैसा कि आप सब जानते हैं पहले स्थान पर कौन है? पश्चिम बंगाल। उसके बाद आ जाता है हमारे उत्तर प्रदेश का स्थान, यानी कि दूसरे स्थान पर। और तीसरे की बात करते हैं, तीसरे पे हमारा बिहार। तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, चावल का कटोरा किस राज्य को कहा जाता है? इजी Question है। चावल का कटोरा किसे कहते हैं? छत्तीसगढ़ को। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला Question देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? मनीला में, जो कि फिलीपींस में है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question है, भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? हैदराबाद, तेलंगाना में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखना है आपको। अगला Question है, प्राचीन एवं प्रसिद्ध चावल काला नमक, तो काला नमक ही चावल का नाम है, इसे कंफ्यूज ना हो, कहाँ होता है? दोस्तों ये कहाँ होता है? तो होता है ये सिद्धार्थनगर में, उत्तर प्रदेश में सिद्धार्थनगर में। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स इसे हाल ही में जीआई टैग भी मिल चुका है इस चावल को, काला नमक चावल को, तो आप ये भी ध्यान रखेंगे। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, मक्का के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? दोस्तों मक्का के उत्पादन में पहले स्थान पर कौन है? अमेरिका। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। और दूसरे स्थान पर कौन है? तो ब्राज़ील है दूसरे स्थान पर, तीसरे स्थान पर चाइना है, चौथे पर भारत। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, बाजरे का वैज्ञानिक नाम क्या है? दोस्तों बाजरे का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका नाम है पेनिसेटम टाइफोर्ड्स। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा जाए गन्ने का यानी चीनी का वैज्ञानिक नाम तो क्या होता है? शक्करम अफिसनेरम। तो इसमें ऑप्शन नंबर अगर और इसमें आपको ध्यान रखना है, इसमें तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा जाए बाजरे का उत्पादन भारत में किस राज्य में सर्वाधिक होता है, तो सबसे ज़्यादा होता है राजस्थान में, उसके बाद उत्तर प्रदेश में।
तो आप ये भी ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, उत्तर प्रदेश में कौन सा जिला गन्ने के उत्पादन में प्रथम स्थान पर है? दोस्तों उत्तर प्रदेश के अंदर कौन सा जिला पहले स्थान पर है? तो मुजफ्फरनगर। ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स मुजफ्फरनगर में लगभग पंद्रह चीनी मिल हैं, इसलिए इसके अंदर गन्ने का उत्पादन सर्वाधिक होता है। और गन्ने का जो वैज्ञानिक नाम होता है, क्या नाम होता है? शक्कर, शक्करम अफीसेनरम। तो आप ये भी ध्यान रखेंगे, अभी आपको बता ही चुका हूँ। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, गन्ने के उत्पादन में कौन सी मिट्टी अधिक लाभकारी है? दोस्तों कौन सी मिट्टी अधिक लाभकारी है? चिकनी दोमट मिट्टी। तो इसमें ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question है, नील विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था? दोस्तों नील विद्रोह की शुरुआत कहाँ से हुई थी? पश्चिम बंगाल के अंदर। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। यहाँ के किसानों के पास जो ज़मीन थी उस पर धान के लिए अच्छी उपज मानी जाती थी, लेकिन उनसे ज़बरदस्ती उन पर जुल्म करके उनसे नील का, नील की खेती कराई जाती थी। तो इसी वजह से इस विद्रोह का, विद्रोह की शुरुआत हुई थी। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, किस सत्याग्रह में सरदार पटेल को सरदार की उपाधि मिली थी? तो बरदौली सत्याग्रह में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। ये कहाँ पर हुआ था? गुजरात के अंदर। तो वहाँ की महिलाओं ने सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी थी। तो इसमें ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, मोपला विद्रोह किससे संबंधित है? दोस्तों मोपला विद्रोह किससे संबंधित है? मालाबार तट पर केरल के मुस्लिम किसानों से। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। तो ये विद्रोह क्यों हुआ था? जब जो ब्याज की मतलब लगान की दर थी बहुत ज़्यादा बढ़ा दी गई थी, इस वजह से किसानों ने ये विद्रोह किया था। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, मोपला जो मुस्लिम किसानों के की रहते थे उन्हें हम मोपला कहते हैं इसमें। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, भारत का सबसे बड़ा मूंगफली उत्पादन राज्य कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा मूंगफली उत्पादक राज्य कौन सा है? गुजरात। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट Question है, काजू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। तो काजू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है, काजू का सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है? महाराष्ट्र में। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखना है इसको। अगला Question देखते हैं, सबसे अधिक मात्रा में केसर मिलता है। इजी Question है दोस्तों, भारत में सबसे ज़्यादा केसर कहाँ मिलता है? जम्मू कश्मीर में। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, भारत में सर्वोच्चतम चाय कहाँ पैदा होती है? दोस्तों भारत में सर्वोच्चतम चाय कहाँ पैदा होती है? दार्जिलिंग में। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे।
अगला Question हमारा, झूम क्या है? तो झूम क्या होती है दोस्तों? एक प्रकार की कृषि होती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, जब जंगल को काट कर खेती की जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं? झूम खेती, झूम खेती, सॉरी झूम खेती। तो ये कृषि का एक प्रकार है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question है, भारत की कितनी प्रतिशत आबादी कृषि पर निर्भर है? दोस्तों भारत की कितनी परसेंट आबादी कृषि पर निर्भर है? चौवन पॉइंट छः परसेंट। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखना इसको आपको। अगला Question है, भारत की जीडीपी में कृषि का कितना भाग है? तो भारत की जीडीपी में कृषि का कितना परसेंट भाग है? आपको ध्यान रखना है सत्रह पॉइंट चार परसेंट। तो आपको ध्यान रखना ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, राष्ट्रीय कृषक आयोग किस पंचवर्षीय योजना में स्थापित किया गया था? दोस्तों किस पंचवर्षीय योजना में स्थापित किया गया था? ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों ये था ग्रामीण परिवेश का पार्ट नंबर बाईस। I hope आपने सारे Question की प्रैक्टिस अच्छे से की होगी। अच्छे से की है तो उम्मीद करता हूँ आपको आने वाले एग्जाम में ज़रूर हेल्प मिलेगी। फ्रेंड्स, अभी आपके सामने छोटे-छोटे लेक्चर लेकर, मतलब कम Question लेकर हाजिर हो रहा हूँ। तो जैसे ही एग्ज़ाम की डेट आती है हम Question की संख्या बढ़ा देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा Question की प्रैक्टिस करेंगे। तो आप लोग चैनल से जुड़े रहें और लोगों को जोड़ते रहें और वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।